हाय, कैसे हैं दोस्तों? आज के वीडियो में हम दो तरह की बात करेंगे। पहली बात करेंगे Panchayat Kalyan Kosh की और दूसरी बात करेंगे Panchayat Sahayak और csc को लेकर के Panchayat Bhawan में जो स्थापना करनी है। आ, दोस्तों 15 तारीख को मुख्यमंत्री का बयान आया, आपकी रैलियां हुई और 16 तारीख को ही लेटर आ गया। आप साफ साफ देख सकते हैं इस लेटर में साफ साफ जो भी आ, उस दिन के बयान मुख्यमंत्री ने दिए थे वो सारे बयान आपके सामने आ गए हैं, चाहे वो आपके मानदेय को लेकर के हो, चाहे तीनों स्तरीय के मानदेय जैसे कि आपके क्षेत्र पंचायत की, आपके पंचायत सदस्यों का मानदेय जो भत्ता दे, दे होना है उसकी बातें हैं, उसके साथ साथ प्रधानों के भी। आप यहाँ पे देख सकते हैं जो Panchayat Kalyan Kosh का एक पॉइंट है, ये पॉइंट काफ़ी अहम रहता है। आ, दोस्तों इसमें ढेर सारी चीज़ें हैं, क्योंकि होता क्या कभी कभी अक्सर विक्टिम हो जाया करती है और इस तरह से अगर ये व्यवस्था इसमें हुई है तो ये काफ़ी है। दोस्तों ये चीज़ें जो हैं प्रधान के साथ साथ सदस्यों के लिए भी मायने रखती हैं, इसलिए इस चीज़ को जानना इंपॉर्टेंट आपके लिए। आपके लिए ढेर सारे पॉइंट्स इस लेटर में है, मैं लेटर की लिंक भी डाल दूंगा, आप इसको पढ़ सकते हैं। लेकिन आप देख लें कि ये Panchayat Kalyan Kosh क्या है। दोस्तों इस Panchayat Kalyan Kosh में 50 करोड़ रिवॉल्विंग फंड के रूप में रखा गया है, जो कि जो भी हमारे कार्यरत अध्यक्ष हैं, चाहे वो प्रधान हो, चाहे हमारा प्रमुख हो या फिर जिला पंचायत अध्यक्ष हो, इनकी मृत्यु की दशा में इनके परिवार वालों को ये फंड दिए जाने हैं। इसमें क्या होगा, इसमें आपके प्रधान, प्रमुख या फिर आपके जिला पंचायत अध्यक्ष जो हैं इनको 10-10 लाख रुपए का, जो हमारे पंचायत सदस्य हैं इनको 2 लाख रुपए का, इसके साथ साथ जो क्षेत्र पंचायत है इनको 3 लाख का, और इसके साथ साथ जो जिला पंचायत सदस्य निर्वाचित हुए हैं उनको 5 लाख रुपए तक का ये मृत्यु होने की दशा में उनके परिवार को ये फंड दिया जाना है। एक तरह से Panchayat Kalyan Kosh ये बनाया गया है, ये काफी पॉजिटिव पॉइंट है। अक्सर कोई विक्टिम अगर हो जाता है तो ऐसे दशा में क्या होगा, ये धनराशि Panchayat Sahayak Kosh से इनके परिवार वालों को दी जानी है। That's a good point for सारे सदस्यों के लिए, जो भी हमारे जनप्रतिनिधि हैं उनके लिए। ये बाकी लेटर में आप देख सकते हैं जितने भी पॉइंट थे, चाहे वो ग्राम पंचायतों के जो वित्तीय अधिकार बढ़ा दिए गए हैं वो भी पॉइंट यहाँ पे दिए गए हैं। इसके साथ साथ आप देख सकते हैं इन तीनों स्तरीय पंचायतों को मानदेय को भी बढ़ाया गया है, ये साफ साफ इसमें दर्शाया गया है। आप इस लेटर में साफ साफ इस चीज को देख सकते हैं और ये आदेश अपर मुख्य सचिव द्वारा आ गया हुआ है और ये जल्द ही लागू हो जाएगा। तो दूसरी इंपॉर्टेंट बात करते हैं csc को लेकर के, Panchayat Sahayak को लेकर के। जैसा कि लेटर में आप देख सकते हैं यहाँ पे साफ साफ लिखा हुआ है कि जितने भी हमारे अट्ठावन हजार एक सौ नवासी Panchayat Bhawan बनने हैं, सारे पंचायत भवनों को Jan Suvidha Kendra बना करके उनमें Jan Suvidha Kendra की स्थापना करनी है। इसका ये मेन मोटो, मेन लक्ष्य बनाया गया है, जिससे कि गांव के लोगों को सारी सुविधा वहां पे मिले, चाहे वो खसरा खतौनी से हो, चाहे वो उनकी जात आय है, चाहे उनका जन्म मृत्यु का पंजीयन, जितने भी उनके टेक्निकल इस ढंग के काम होते हैं ये सारे उनको अपने Panchayat Bhawan में मिले। दोस्तों इस लेटर के एक पॉइंट को मैं हाईलाइट करूंगा, यहाँ पे साफ साफ लिखा हुआ है ग्राम सचिवालय के साथ में Panchayat Sahayak के साथ दोस्तों, Panchayat Sahayak के साथ चाहे वो बीसी सखी हो, चाहे वो csc हो या फिर महिला बीट ऑफिसर, जो भी वहां पे बैठाई जाएंगी, Panchayat Sahayak के साथ उस Panchayat Sachivalay में साफ-साफ कहा गया, इस पॉइंट पे ध्यान दीजिए आप। दोस्तों, Panchayat Sahayak के लिए एक नया पोर्टल बन चुका है, आप इस पोर्टल के Screenshot देख सकते हैं। हालांकि अभी ये पोर्टल काम नहीं कर रहा है, अभी काम चल रहा है, जैसे काम करेगा तो मैं इसके बारे में बताऊंगा। तो Panchayat Sahayak के लिए पोर्टल बनाया गया, मतलब Panchayat Sahayak की स्पेशली पोर्टल बना हुआ है। इस पोर्टल से आप जान लें कि Panchayat Sahayak की ड्यूटीज़ पे कहीं ना कहीं काम, जो अभी ढेर सारे काम डिस्ट्रीब्यूट हो रहे हैं कि Panchayat Sahayak ये करेगा, Panchayat Sahayak वो करेगा, तो कहीं ना कहीं ये पॉइंट आपके बीच में आएगा कि Panchayat Sahayak इस पोर्टल के माध्यम से काम करेगा, तो काम के दायरे भी फिक्स हो जाएंगे, क्योंकि पोर्टल पे जितने सारे डैशबोर्ड रहेंगे, आप यहाँ पे देखते हैं मनरेगा के भी डैशबोर्ड आपके इस पोर्टल पे दिया गया है, मतलब मनरेगा की फीडिंग भी आप करेंगे, जो भी होगा उसमें डिटेल सारे। तो यहाँ पे एक मेन बात आती है कि जब आपके लिए पोर्टल बनना है, आपके लिए डैशबोर्ड बनना है, उस पर आपको काम करना होगा, तो जाहिर सी बात है आपके पास और समय नहीं बचेंगे। ऐसे में csc Panchayat Sahayak चलाएगा नहीं चलाएगा, एक बड़ा क्वेश्चन आता है। छोटा सा मैं आपको सजेशन करूंगा इस पे। देखिए, csc आप लें या न लें, इस पे कोई आपको सोल्यूशन नहीं देगा, लेकिन आप जान लें csc आप लेते हैं तो कोई आपको रोकता भी नहीं है, क्योंकि ऐसा कोई प्रावधान, ऐसा कोई रूल नहीं है कि Panchayat Sahayak csc नहीं चला सकता, या csc कंपनी भी आपको, वीएलई सोसाइटी भी नहीं चाहती कि आप csc ना चलाएं। आप टेक एग्जाम को क्वालिफाई करके csc ले सकते हैं, और अगर आप काम कर सकते हैं तो csc के साथ भी काम कर सकते हैं, लेकिन अगर आप पे वर्क प्रेशर ज़्यादा होगा तो csc के साथ में आप काम नहीं कर पाएंगे। इसके लिए मैं आपको ऑप्शन बताऊं, कोई भी csc पोर्टल होता है, csc पोर्टल पे जो csc ओनर होता है वो क्या करता है, ऑपरेटर के रूप में किसी एक बंदे को वहां पे ऐड कर सकता है। मैं आपको डैशबोर्ड दिखाता हूं, यहाँ पे देख लीजिए। आप यहाँ पे किसी एक बंदे को जिसको आप चाहें उसको ऑपरेटर के रूप में यहाँ पे इनरोल कर सकते हैं। इनरोल करने के साथ में वो सारा आपका बैलेट चलाएगा, वो सारे काम को करेगा और आप अपने Panchayat Sahayak काम को अच्छे ढंग से कर सकते हैं। क्योंकि जब आप दो तरह के काम करेंगे या फिर आप पे प्रेशर ज़्यादा होगा तो फिर आप दो तरह के काम कैसे करेंगे, और जाहिर सी बात है कहीं ना कहीं तकलीफ बनेगी। जब तकलीफ बनेगी तो आपके खिलाफ कंप्लेन वगैरह जाहिर सारी चीज़ें आपको दिक्कत कहीं ना कहीं करती रहेगी। आई I mean mean, अगर आप बीएलई सोसाइटी से रजिस्ट्रेशन करवा रहे हैं, टेक क्वालिफाई करने के बाद आप csc पंजीयन करा रहे हैं, तो फिर आपके नाम csc है, उससे कोई दिक्कत नहीं है। मेन क्या रखें, आप उसमें एक ऑपरेटर रख दें और उस ऑपरेटर के माध्यम से भी काम करें, आप खुद भी जो समय निकलता है उस भी समय भी काम करें, बाकी आपका ऑपरेटर काम करेगा और साथ में मिलकर के आप Panchayat Sahayak अपने सीसी काम सारे उस Jan Suvidha Kendra के माध्यम से उस Panchayat Bhawan में बैठ के सारी चीज़ों को प्रॉपर लाइन अप करते रहें। तो ये छोटे से लेटर के माध्यम से कुछ जानकारी आप तक पहुंचानी थी, उम्मीद करता हूं ये सारी जानकारी आप तक पहुंची होगी। कुछ भी दिक्कत आती है, कोई चीज आती है तो कमेंट में हमको जरूर पूछ सकते हैं, मैं आपके लिए हमेशा तत्पर रहूंगा। तो दोस्तों आज के लिए छोटी सी जानकारी, मिलते हैं किसी और वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, बाय दोस्तों।